Hello guys and welcome to my YouTube channel Tech Boy Mukesh. So guys, आज के वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपने infinix hot 20 play के फ़ोन में डिस्प्ले fingerprint lock कैसे लगाएंगे। सब कुछ दोस्तों आपके सामने लाइव प्रूफ दिखाऊंगा, जो मैं अपने फ़ोन में स्टेप फॉलो करूंगा, सेम स्टेप फॉलो करना और आप भी डिस्प्ले fingerprint lock लगा सकते हैं। सबसे पहले आपके फ़ोन में जो भी लॉक लगा, पासवर्ड पैटर्न लगाए हैं, उसको हटा दीजिए। हटाने के बाद आप लोगों को अपने फ़ोन में प्ले स्टोर ओपन करना है। प्ले स्टोर ओपन करने के बाद ऊपर आप लोगों को सर्च बार पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे सर्च करना है touch lock screen. Touch lock screen search करने के बाद बहुत से एप्लीकेशन आपके स्क्रीन पर दिखाई देंगे। यहाँ पे नीचे देख सकते हैं एक एप्लीकेशन है जिसको मैं क्लिक करके आपको दिखा देता हूँ। आपको इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करना होगा, लेकिन ध्यान रहे डाउनलोड करने से पहले आपको वीडियो को लाइक करना है, तभी आप लोगों को इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है। अब इसको आप लोग यहीं से डायरेक्ट ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं अलाउ का ऑप्शन दिखा रहा है, ये परमिशन मांग रहा है तो अलाउ पर क्लिक करके इसको हम परमिशन दे देते हैं। इसके बाद यहाँ पे स्टार्ट का ऑप्शन देखने को मिलता है, हमें स्टार्ट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। स्टार्ट के ऑप्शन पर जैसे हम लोग क्लिक कर देंगे, इसके बाद यहाँ पे देखेंगे सभी एप्लीकेशन आपके फ़ोन में जितने हैं दिखाई देंगे। सभी को ऑलरेडी परमिशन मिली, हमको नीचे आना है, टच लॉक स्क्रीन को हमें यहाँ से ऑन कर देना है। यहाँ आप देख सकते हैं अब ये ऑफ रहेगा, इसको ऑन कर देंगे। इसके बाद बैक आ जाएंगे। बैक जैसे ही आप लोग आएंगे, इसके बाद फिर से आप लोगों को स्टार्ट के ऑप्शन पर क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखेंगे ऊपर आप लोगों को स्टार्ट सर्विस का ऑप्शन मिलता है, जो कि ये ऑप्शन अभी ऑफ है। आप लोगों को इस पर क्लिक करके इसको ऑन कर देना है और ऑन करेंगे तो यहाँ पे अगर इमेज वगैरह दिखाई दे तो इसको बैक कर दीजिएगा। इसके बाद सेट लॉक स्क्रीन का ऑप्शन है, इस पर आप लोगों को क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों फाइनली आप लोगों को कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिल जाता है। अब यहाँ पे आप लोगों को क्या करना है, किसी एक वॉलपेपर पर क्लिक करना है। कोई भी एक वॉलपेपर हो, जो भी पसंद आ रहा हो वॉलपेपर, उस पर आप लोग क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे एरो पर क्लिक करके आप लोगों को सबसे आखिरी पेज पर आ जाना है। आखिरी पेज पर आने के बाद दोस्तों यहाँ पे राइट साइड ऊपर की तरफ राइट का सिंबल मिलता है, इस पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे दोस्तों कुछ स्टेप और बाकी है, बस इसके बाद आपका लग जाएगा। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कुछ ऐसा इंटरफेस। अब यहाँ पे हमें यहाँ पे दो बार क्लिक करेंगे। आप किसी भी स्थान पर क्लिक करिए, लेकिन वो स्थान याद कर लीजिए कहाँ पे दो बार क्लिक कर रहे हैं। यहाँ पे मैंने दो बार क्लिक किया, इसके बाद डन के ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। उसी स्थान पर हम फिर से दो बार क्लिक करेंगे, फिर से डन के ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। अब इसके बाद चार अंकों का पासवर्ड यहाँ पे डाल देंगे और फिर इसके बाद चार अंकों का फिर मांग रहा है पासवर्ड, वही पासवर्ड दोबारा डाल देंगे। अब इसके बाद ये डन हो जाता है। अभी हमें कुछ नहीं करना है इस एप्लीकेशन के अंदर। मैं अपने फ़ोन को लॉक करता हूँ और इसको अनलॉक करता हूँ। तो यहाँ पे हमने अपने फ़ोन के setting से लगाया है स्वाइप टू ओपन वाला लॉक, जो लॉक करने के बाद अनलॉक करने के लिए नीचे से ऊपर की तरफ स्लाइड कर देते हैं, अनलॉक हो जाता है, वही वाला लॉक लगाएं। लेकिन जब हम नीचे से ऊपर की तरफ स्लाइड करके अनलॉक करते हैं, मेरा फ़ोन अनलॉक नहीं होता है, बल्कि डिस्प्ले fingerprint मांगता है। कोई कहीं भी टच करे मेरा फ़ोन अनलॉक नहीं होगा। जहाँ पर मैंने जो है दो बार क्लिक किया था, लगातार दो बार फिर से यहाँ पर क्लिक कर दूंगा, मेरा फ़ोन अनलॉक हो जाएगा। मेरे सिवा किसी को नहीं पता कहाँ पे क्लिक करने के बाद अनलॉक होगा, कहाँ पे क्लिक करने के बाद अनलॉक नहीं होगा। इसलिए मेरे अलावा कोई भी मेरे फ़ोन को अनलॉक नहीं कर सकता। वीडियो पसंद आए तो लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।